Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. पर्यावरणीय प्रदूषण के साथ एक और प्रदूषण है जिसकी इस रूप में चर्चा भले ही न होती हो, जिसका बहुत गहरा असर हमारे जीवन पर पड़ रहा है। मेरा आशय विचारों के प्रदूषण से है। इसे बढ़ाने में हमारी ज़िंदगी में नए शामिल हुए सोशल मीडिया की बहुत बड़ी भूमिका है। जब सोशल मीडिया हमारी ज़िंदगी में आया तो बड़ी खुशी हुई कि बहुत सारे कारणों से सिकुड़ती जा रही हमारी सामाजिकता को विस्तार का एक आयाम तो मिला। काम धंधों की बढ़ती व्यस्तता, फैलते शहरों की बढ़ती दूरियाँ, परिवहन की दिक्कतें, बजट की बाधाएँ, इन सब वजहों से लोगों का मेल मिलाप घटता जा रहा था। एक छोटे कस्बे की दूरियों को पैदल चलकर नापा जा सकता था, लेकिन आज राजधानी नगर के जीवन को देखने से ज्ञात होता है कि कार्यस्थल पर आने जाने मात्र में ही घंटों खप जाते हैं। लोग अपने मित्र एवं रिश्तेदारों से मिलने भी नहीं जा पाते हैं। जहाँ पति पत्नी दोनों नौकरी करते हैं, उनकी व्यस्तता के तो कहने ही क्या। स्वाभाविक है कि इन सब वजहों से सामाजिकता घटती ही जा रही है। ऐसे में सोशल मीडिया ने एक दूसरे की खबरें लेने देने और दुआ सलाम को आसान बना कर सामाजिकता के क्षरण को कम करने का सराहनीय काम किया है।
लोग फेसबुक पर खोज खबर देते लेते हैं और बड़ी खुशी होती है जब उनको जन्मदिन पर कई सारे मित्र शुभकामनाएँ देते हैं। पैरा चेंज। कोई खुशी की बात बताए तो बधाई देने वालों का तांता लग जाता है और यदि कोई समस्या बताए तो अनेक समाधान पलक झपकते ही मिल जाते हैं। चाहे दोस्त से प्रत्यक्ष नहीं मिल पाए, लेकिन इस मंच पर एक दूसरे के समाचार तो जान लेते हैं। फेसबुक और सोशल मीडिया के ऐसे ही बहुत सारे मंच हमारी सामाजिकता का विस्तार कर रहे हैं। यह बात सुकून देती है कि हम अकेले रहकर भी अकेले नहीं रह गए हैं। पैरा चेंज। ये सारे मंच लगभग निःशुल्क हैं तथा त्वरित भी और सामान्यतया नियंत्रण मुक्त हैं। ये बातें जितनी इनके पक्ष में हैं, उतनी ही इनके प्रतिपक्ष में भी हैं। इनका निःशुल्क होना इनके अंधाधुंध इस्तेमाल को प्रोत्साहित करता है। एक कल्पना की जाए कि यदि फेसबुक पर प्रति पोस्ट पर मात्र दस पैसे का शुल्क लगा दिया जाए, तब भी क्या इसका इसी उन्मुक्तता से प्रयोग होता रहेगा? पैरा चेंज। यही सवाल व्हाट्सएप के संदर्भ में भी है। अगर आपको पाँच पैसा प्रति संदेश देना पड़े तो भी क्या आप एक रुपया प्रतिदिन खर्च कर बीस संदेश भेजेंगे? मुझे लगता है कि यह सब निःशुल्क है, इसलिए हम बेतहाशा लाइक करते हैं और दिन भर टिप्पणियाँ पोस्ट करते रहते हैं और दिल खोलकर इधर के संदेश उधर भेजते हैं। वैसे इस बात से किसी को क्या दिक्कत होनी चाहिए? अच्छा है ना कि यह सब मूल्य चुकाए बिना मिल। स्टॉप।